हलो गाईज गूड इवनिंग कैसे हैं आप सभी लोग मैं शिवम राजपूत आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ आपके अपने प्लेटफर्म हलो टीचर्स पर यहाँ पर मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक आप लोगों का इंडिविज्वल डिफ सब्सक्राइब कर देंगे और अगर आप लोगों ने वीडियो अभी तक ठीक है ना शेयर नहीं किया है तो जल्ली से लिंक को कॉपी करके सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजे और आप सभी लोगों को बता होगा हेलो टीचर्स अब पार्ट अफ अनकेडमी और अनकेडमी पर इसी के साथ मैं आप लोगों को MICHAEL करें यहाँ पर आप लोगों को मेरा प्रोफाल मिल जाएगा और यहाँ पर डैली सुबवा दोस्तों दस बजे मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ special class जो की आप लोगों के लिए join करना एकदम free of cost होती है तो दोस्तों जल्दी से जाकर इस नाम से मुझे profile मिल जाएगा follow करना है और आप लोगों को यहाँ पर daily live classes, test series quizzes और दोस्तों कई सारे structured courses भी मिल जाएंगे जो आप लोगों को join करने के लिए shivamr code यूज़ करके join कर सकते हैं इसमें दोस्तों kvs, ctet, supertet, dtr plus b, mptet, uptet, read इन सभी के एक साथ courses सभी मिल जाएंगे और दोस्तों इनका unlimited access भी मिलता है जैसे अगर आप एक course में join करते हैं तो दोस्तों आप सभी लोगों को ही के ना kvs, dtr plus b, supertet के लिए अलग-अलग से course join करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको एक साथ में ही मिल जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों को 1.28 March को होने जा रही है an academy t.e.t championship जिसमें सामको 6 बजे 60 question रहेंगे, 60 minute में यह mock test type का होगा तो इसमें जिसकी first rank आएगी उसको वही 5000 रोपय का amazon voucher second to 10th rank वाले को प्रते एक बच्चे को 2500 रोपय का amazon voucher और 11 से 20 rank वालों के लिए 1000 रोपय का amazon voucher और 45th rank तक के बच्चों के लिए 5500 रोपय का amazon voucher अब भाई पैसे तो हो जाते है secondary चीज लेकिन अगर आप test देंगे तो इससे आपको यह पता लगेगा कि हमारी preparation सही दे सामें जा रही है या नहीं, हम कितना पानी में, आप जो पढ़ रहे हैं उसी तरह के questions exam में आते हैं नहीं, तो यह सारी चीजों के लिए आपको यह test series जरूर join करनी है इसे join करना free of cost है वीडियो के नीचे link दिया गया है वहाँ पर जाकर आप join कर सकते हो और इसमें दोस्तों अगर आपकी first prize आती है तो आप लोग के लिए 5000 रोपय का assured prize है जो की आप लोग को Amazon voucher के रूप में मिल जाएगा और दोस्तों इसी के साथ आप लोग की UP TED की free super marathon series भी available है इसे भी आप जा करके देख सकते हैं और plus courses में जुडने के लिए दोस्तों आप लोग को shivamr code use करना होगा जिसकी मदद से आप लोग को 10% discount भी मिल जाएगा दोस्तों 1 महिना, 3 महिना, 6 महिने, 12 महिने के courses available हैं जिसमें shivamr code use करने पर 10% off मिल जाएगा और साथ ही साथ coin use करोगे तो दोस्तों आप लोग को extra 10% off भी मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों आज के session को start करते हैं सभी लोग pen paper लेकर के बैठना और आप लोगों को जो भी doubt हो प्लीज जरूर पूस्ते जाएगा तो सबसे पहला आजाता है सर प्रतिभास आली बालक प्रतिभास आली बालक को आप लोगों को पता होगा जैसे कि हमें सामने दिख रहा है कि प्रतिभास आली बालक जिसको हम लोग talented child भी बोल देते हैं और इसका दूसरा meaning भी आप लोगों के सामने है इनी को दोस्तों हम लोग क्या बोल देते हैं gifted child भी बोल देते हैं तो सबसे पहली बात आजाती है सर प्रतिभास आली बालक किने कहा जाता है the children whose IQ is greater than normal child and their rate of development is also high in comparison to normal students प्रतिभास आली बालक बे बालक होते हैं जिनकी बुद्धी लब्धी यानि की जो IQ होता है वो सामाने बालकों से कितना होता है अधिक होता है लेकिन एक बात आजाती है सर अधिक तो है लेकिन कितना अधिक है तो भाई ये जो अधिक है ये आप लोगों को टर्मन की जो टेबल है उसमें पता होगा कि जो 140 से उपर IQ वाले बच्चे होते हैं उनको हम लोग क्या बोल देते हैं दोस्तों gifted child बोल देते हैं और इनकी विकास की दर्वी सामाने वालकों से अधिक होती है अब आप लोग बोलोगे सर क्या बच्चा जो gifted है वो उसकी height जल्दी से बढ़ेगी ऐसा नहीं है भाई जैसा कि आप लोगों ने देखा हो किसी बच्चे का अगर दिमाग तेज है तो उसको चीजन जल्दी से याद हो जाएंगी या time लगेगा आप बोलोगे सर उसे चीजन जल्दी से याद हो जाएंगी जल्दी से वह समझ पाएगा जैसे class में सर जोड घटाना पढ़ा रहे थे तो जिस बच्चे का दिमाग तेज है वो जल्दी से सीख लेगा या नहीं भाई बिलकुल सीख लेगा अब उसने अगर ये चीजन जल् 240 से अधिक होता है इतनी बात आप लोग नोट डाउन कर लोगे और इसकी वज़य से इनके विकास की दर और अगर आप लोगों को विकास में पूछा जाए सर कौन सा विकास तो आप लोग ध्यान नकोगे सर मानसिक विकास या mental development जो होता है वो काफी तेजी से होता है तो य emotional development पर social development यानि की संवेग आत्मक विकास भावात्मक विकास आधी सब पर देखने को भी मिलता है तो दोस्तों ये तो था इनकी बुद्धी लबदी से related point दूसरी बात they are always eager to ask questions वो हमेशा नए नए questions को पूछने के लिए क्या होते हैं तैयार होते हैं और वो किसी एक काम पर लंबे समय तक के लिए क्या कर सकते हैं दोस्तों focus कर सकते हैं क्या कर सकते हैं मतलब ध्यान लगा करके किसी एक काम को करना लंबे समय तक के लिए इनके लिए आसान होता है जैसे आप लोगों ने देखा होगा normally हम किसी काम को करते हैं सुरुबात में हमारा मन लगता है लेकि गिफ्टिड बालकों के साथ ये चीज बड़ी अच्छी होती है कि ये किसी चीज पर ये किसी काम को अगर कर रहे हैं तो एक साथ फोकस करके एक चित्क लगा करके कर सकते हैं और काफी लंबे समय तक जैसे की लगातार 3-4 घंटे बैठ करके पढ़ना मेहनत करके तो ये सही बात है या नहीं लगाता 4-5 घंटे बैठ करके पढ़ना भी एक बड़ी बात होती है इसके लिए बहुत जादा पेशेंस बहुत जादा मेहनत की जरूरत होती है लेकिन जो गिफ्टिड बच्चे होते हैं उन्हें ये करने में थोड़ी सी आसानी होती है और ऐसा नहीं है कि जो सामान बालक है वो नहीं पढ़ सकता है वो पढ़ सकता है लेकिन एक गिफ्टिड बच्चा जो है इतने टाइम में ज़्यादा सीख लेगा लेकिन सामान बालक को उतने टाइम में थोड़ा सा कम सीख पाएगा तो दोस्तों ये दोनों पॉइंट आप लोगों को आई होप क्लियर हो गए होंगे एक तो सबसे important question यही आ जाता है कि जिन बालकों का IQ 140 से अधक होता है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं और दोस्तों जो बालक होते हैं प्रतिभासाली वे किसी कार को एक कार को कितने समय तक कर सकते हैं दूसरा आ जाता है सबसे important कि भाईया जैसे आपकी class में आप पढ़ा रहे थे अब समावेशी कक्छा का हम लोग follow करते हैं समावेशी कक्छा कक्छ तो आप जानते ही हो जहां एक साथ एक ही छट के नीचे सभी प्रकार के बालक पढ़ाए जाते हो उसे हम लोग समावेशी कक्छा कक्छ बोल देते हैं अब जैसे आपकी class में कोई समावेशी कक्छा मैं हो आप सभी प्रकार के बच्चे हैं अब इनको पढ़ाने के लिए अगर आप normal method और normal speed से पढ़ाओगे तो यह जो बालक हैं यह क्या हो जाएंगे भाई कुछ time के बाद निश्चित ही भाई बोर फील करने लगेंगे और बोर हुए तो भाई यह तो यह उधम करेंगे या class से उठके भाग जाएंगे सही बात है तो इनको पढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों special education program बनाते हैं क्या करते हैं भाई special education program कैसे होते हैं भाई वो special education program जैसे की भाईया उनको पढ़ाने के लिए आप समरद सिक्छा कारिक्रम जिसमें आप लोगों का group discussion हो निवन्द लेखन प्रतियोगता हैं हों, games हो, ठीक है न? और कई सारी क्रिया हैं जैसे की यहाँ पर निवन्द लेखन प्रतियोगता, लेखन प्रतियोगता इनको कक्छा में उननती दे कर के, मतलब किसी बच्छे के कक्छा 5 में अच्छे Reason तो उसे आप कक्षा 6 skip करा करके सीधा कक्षा 7 में admission दिला दो सीधा क्या करो कक्षा 7 में admission दिला दो तो इससे क्या होगा कि दोस्तों वो अपनी सिख्चा को और भी अच्छे level पर ले जाएगा क्योंकि जो कक्षा 7 की कितावे होंगी उनका level कक्षा 6 की कितावें से तो अधिक होगा ही या नहीं तो दोस्तों इसलिए हम इने कक्षा कक्ष में उन्नती दे कर भी आगे बढ़ा सकते हैं और last सबसे important point प्रतिभा साली विसेस्तावें में कि सर ये जन्मजात होते हैं ना की अर्जित प्रतिभा जो होती है वो mostly देखा गया है वो कैसी होती innate ability होती है और acquired बहुत ही कम होती है अर्जित नहीं की जा सकती है प्रतिभा प्रतिभा जो होती है दोस्तों जन्मजात मतलब जन्म से ही आती है जैसे कि किसी बच्चे की painting बहुत अच्छी है किसी बच्चे को music में बहुत जादा interest है अब आप लोगों ने देख लिया किसी बच्चे की painting बहुत अच्छी है मतलब जन्म से ही उसके हाथों पर control बड़ा प्यारा है अब एक चीज समझो उसको आपने कभी brush पकड़ने को दिया ही नहीं उसको कभी ऐसे school में भेजाई नहीं जहां उसे painting बगेरा की practice कराई जाए तो एक चीज तो आपको पता है कि भाई बच्पन से ही कितना हश्च पुश्च बालक हो कितना ही healthy हो बड़िया पहलवान हो अगर उसे खाने के लिए आप कुछ ढंका खाना ही ना दो तो दोस्तों क्या वो सही स्वस्त रहेगा नहीं रहेगा वो फिर से बिमार पड़ जाएगा कमजोर हो जाएगा यही प्रतिवा साली वालक के साथ होता है बाई प्रतिवा जन्मजात होती है लेकिन उसको पोसित करने के लिए उसको आगे बढ़ाने के लिए अच्छा एन्वार्मेंट होना, हल्दी एनवार्मेंट होना स्वस्त वातावरन होना अतियंत आवश्यक होता है तो दोस्तों यह जो पॉईंट था आप लोगों को समझ में आगे होगा कि प्रतिभा जो होती है वो जन्मजात तो होती है लेकिन उसको आगे बढ़ाने के लिए एक समरद बातावरण होना अतियंत आवश्यक है जिसमें उसको अपनी कलाओं का अपने हुनर को आगे बढ़ाने का अपने हुनर को प्रियोग करने का अपनी स्किल्स को पॉलिश करने का जादा से जादा मौका दिया जाए और इन बालकों की बुद्धी लबदी 140 या उससे अधिक होती है ये बात आप लोग ध्यान रखोगे क्योंकि यहां से question direct आ जाते हैं और यहां पर आप लोगों को कुछ मैंने important points लिखे हुए हैं यहां से भी आप लोगों को समझना होगा की crow and crow के अनुसार इन बालकों की बुद्धी लबदी कित्ते के से अधिक होती है 130 से या उस से अधिक होती है यह crow and crow जो अमेरिका के सिक्चा मनोविख्यानी मैंसे बहुत अच्छे मनोविग्यानिक थे तो इन्होंने ये बात कही थी कि जो प्रतिवा सालिया gifted बच्चे होते हैं जिनको हम talented बच्चे भी बोल देते हैं इसको दोस्तों talented से ज़्यादा gifted नाम से ये चीज याद रखना exam में gifted के नाम से बहुत बार use किया जाता है तो दोस्तों ये 130 से अधिक होती है और इनका शब्दकोष विशाल होता है भीया इनकी जो vocabulary होती है विशाल कैसे होती है मतलब ये आसानी से भासा समझ लेते हैं इनको दोस्तों सब्दकोष के जो विभिन विभिन शब्द होते हैं उनके meaning जादा पता होते हैं और ये नए ग्यान को सीखने के लिए उतावले होते हैं नए चीज को सीखने के लिए बड़ी इक्षा होती है कि आज जाएंगे हम ये चीज सीखेंगे हम ये करेंगे हम ये करेंगे तो ये नए ग्यान को सीखने के लिए भाई बड़े उतावले होते हैं इसलिए अगर आप लोग ने किसी भी चीज को आप दुवारा दुवारा पड़ाओगे न ये लिखा हुआ है पुनराव विर्ती और आप ज़्यादा किसी चीज को आप repeatedly पड़ाओगे तो ये जल्ली क्या कर जाते हैं उब जाते हैं भाई बोर होने लगते हैं और एक बार जब बच्चा बोर हुआ तो इससे क्या बनने लगता है अधिगम पठार बनने की संभावना आ जाती है या नहीं अधिगम पठार जल्दी आ जाता है अगर आप लोग प्रतिवा साली बच्चों को एक ही चीज बार बार पढ़ाओ रिपीटिडली पढ़ाओ तो इससे अधिगम पठार जो है वो बहुत स्तीबर रूप से आ जाता है तो दोस्तों इनकी नेड़ा सत्ती जो होती है वो सतंत होती भई अपने नेड़ा ये स्वयम ले सकते हैं और इन्हें संबंदित विश्यों का जो ग्यान होता है वो ग्याहरा होता है भईया जैसे कोई प्रतिवा साली बालक है वो मैत पढ़ रहा है तो वो मैत को अकेला उपर उपर से नहीं पड़ेगा उसे deep में knowledge होगी ये चीज आप लोगं को ध्यान रखनी है अब आ चुके हैं अगले page पर अगला part जो होता है सरस्रजनात्मक बालक creative children क्या होते हैं देखो क्या होता है प्रतिभास आली बालक जो होते हैं वो जन्मजात होते हैं अब लेकिन जो बच्चा जन्म से थोड़ा सा ठीक है ना प्रतिभास आली नहीं है तो क्या भाई कभी भी आगे नहीं मड़ सकता है तो नहीं है भाई आप उसको अच्छा वात अवरण दोगे अच्छे माहौल में भाई पड़ेगा तो दोस्तों वैस रजनात मक्ता को भी ग्रहन कर सकता है या नहीं ये बालक जो होते हैं इनका IQ जो है जन्रली प्रतिभासाली बालकों से कम माना जाता है और सामान वालकों से अधिक माना जाता है तो 110 से लेकर 130 इनका IQ हम लोग कंसीडर कर लेते हैं और ये जो होते हैं इस प्रकार के वालग जो होते हैं अधिक अपसारी चिंतक होते हैं इन वालगों में अपसारी चिंतन की किरिया जो होती है वो अभिसारी चिंतन से कैसी होती है अधिक होती है और ये प्रतेक कार को एक अलग तरीके से और नए तरीके से करने की क्या रखते हैं योगता रखते हैं अब भाई ये नए तरीके से करने की योगता तो रखते हैं वो सफल होगा नहीं होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है वो कम सफल होगा या नहीं होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है लेकिन हाँ ये नए तरीके से करने की योगता जरूर रखते हैं कि भाई मैंने जो सेखा है मैं उसको अलग तरीके से कर सकता हूँ ये जो था आप लोगों के लिए क्या था स्रजनात्मक बालक की एक विसेस्ता थी और हम इन्हें दोस्तों करके सीखने की जो विवस्था होती है यानि कि लैब मैं दे दो, प्रोजेक्ट दे दो इन सभी क्रियाओं के द्वारा इनके सीखने के वातावरण को हम क्या कर सकते हैं अधिक रूप से पोशित कर सकते हैं समझ में आई बात या नहीं एक बार कमेंट करके बताओ कि हम इनको लर्निंग बाई डूइंग जैसी विदियों से प्रियोग कर सकते हैं अब आज आते हैं दोस्तों अगले पॉइंट पर अगला पॉइंट जो है इनसे रिलेटेड कुछ क्वेस्चन पर इन क्वेस्चनों को करें लेकिन इसके पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जो कलकी क्लास होगी उसमें दोस्तों हम लोग जो टॉपिक डिसकस करेंगे उसमें आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि हम समस्यात्मक बालक क्या होते हैं उनको डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ समस्यात्मक बालकों की क्या-क्या विसेस्ताय होती हैं वो पढ़ेंगे और पिछडे वालक और मंद बुद्धी बालकों की सिक्षा किस परकार होनी चाहिए ये भी हम लोग discuss करेंगे तो दोस्तों जो कल की class होगी उसमें हम लोग इन प्रकार के बालकों को discuss करेंगे तो दोस्तों which of the following is not a form of bullying तो दोस्तों निम्न लिखत में से कौन सा एक बदमाशी का रूप नहीं है और इसमें आप सभी लोगों को पता होगा कि दूसरे बच्चों को छोड़ना छेड़ना भी एक समस्यात्मक बालक की क्या है विशेस्ता है अन्य बालकों को धक्का देना भी है और दूसरों का अपमान करना भी है लेकिन तीसरा जो है वो option नहीं होगा क्योंकि ये जो है आप लोगों के सामाज एक बालक की थीक है न बिसेस्ता है क्लिर हुआ चलो तो दोस्तों तीसरा हो जाता है आपका सही जवाब अब हम आ चुके है अगले question पर if our child has no problem with the school work or other than reading writing that what could he be diagnosed with किसी बालक को बच्चे को पढ़ने के और लिखने के अलावा किसी अनिस्कूली कार में कोई समस्या नहीं है तो उसे किस रूप में निरूपित किया जा सकता है देखो उसे पढ़ने लिखने की दिक्कत है तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा dyslexia और dysgraphia हो सकता है और ये दोनों जो होते हैं आप लोगों के learning disorder में आते हैं ना कि संचार विकार में संचार विकार में क्या आता है दोस्तों आप लोगों का autism आता है autism आ जाता है मानसिक मंदता दोस्तों मंदबुद्धी बालकों के अंतरगत होती है जिनका IQ जो होता है लगबग 70 से कम मारा जाता है IQ जो है वो आप लोगों का intellectual disability हो जाएगी लेकिन ये दोस्तों पढ़ने लिखने में नहीं आता है और A for Apple इसका क्या हो जाता है सही जबाब हो जाता है अब आ चुके हैं थर्ड क्वेस्चन पर which of the following does not negatively affect prenatal development तो दोस्तों यहाँ पर आप होने वाले विकास को नकारात्मक रूप से प्रभावित नहीं करता है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को सारी चीजें जो दिख रही है इन मैसे कैफीन हुआ शराब का शेवन विकरन ये तीनों चीजें बच्चे को जब वह अपनी मा के गर्व के अंदर रहता है उसे प्रभावित करती है लेकिन वियायाम जो है एक प्रॉपर तरीके से किया जाए तो यह प्रभावित नहीं करता है और बीस का क्या हो जाता है दोस्तों सही जबाब हो जाता है अब इस तरह से आप लोग बोलोगे सर जैसे कि यह जो चीजे हैं क्या इनसे दोस्तों बच्चे कि प्रतिवाश आलिता पर प्रभाव पड़ता है भाई कभी कभी देखने को मिल जाता है क्योंकि इससे बच्चे के personality के अब्यक्तत के अन्य-अंग प्रभावित होते हैं तो इसकी वज़ा से हम बोल सकते हैं कि इसकी वज़ा से बच्चे की सारे रिक रूप से जो किरिया हैं होती है वो भी प्रभावित होती है और अगले पॉइंट पर आ जाते हैं सर फोर्थ क्वेश्चन जो रहा अब्राहम मैसलो के अनुसार अब्राहम मैसलो के अनुसार मानव प्रेणा की पराकाश्था है समिट समझते हो समिट का मतलब अगर हम लोग देखें कि कोई भी इनसान जब जन्म लेता है तो टॉप पर पहुँचने की पराकाश्था क्या होती है तो भाईया आप सभी लोगों को पता होगा कि अब्राहम मैसलो के सिद्दानत में सबसे नीचे क्या थी दोस्तों देहक मांग क्या थी देहक मांग जिनको हम लोग सारे रिक मांग भी बोल देते हैं दूसरी जो थी दोस्तों भाई क्या थी सुरक्षा या सेफटी नीड्स तीसरी जो थी दोस्तों भाईया आप लोगों के संबंद की मांग थी पूर्थ जो थी दोस्तों आप लोगों के किस के थी सम्मान की मांग थी और लाष्ट जो थी वो थी आप लोगों के आत्म सिध्धी की मांग किस की मांग थी आत्म सिध्धी की मांग तो दोस्तों तीसरा इसका क्या हो जाता है सही जबाब हो जाता है सीस का क्या होता है दोस्त पर अगला question ये रहा कि विविदता के प्रभाव को यानि कि diversity के प्रभाव को कम करने के लिए बच्चों को निमने लिखत में से किसकी अनुमती आप दे दोगे मतलब एक दूसरे से जीत हासिल करना यानि कि competition करना अलग अलग समूहों में काम करना भाई बच्चे से पहले ही अलग अलग हैं जैसे किसी class में कुछ बच्चे हिंदी बोलना हैं, कुछ बच्चे इंगलिश बोलना हैं, तो इन सभी लोगों को आप देखोगे, यह पहले ही अलग-अलग हैं, आप इन्हें अलग-अलग भागों में बनाने के लिए बोल दोगे, तो यह तीनों जो हैं, उनमें अलगाओ की भावना को बढ़ावा दे रहे हैं लेकिन डीस का क्या होता है दोस्तों सही जवाब हो जाता है अब दोस्तों ये तो थे हमारे कुछ क्वेश्चन लेकिन आप लोगों को पताओ प्रतिवा साली बालकों के अंतरगत अगर इन्हें सही दशा और दिशा ना दिखाई दी जाए तो ये कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी सो करते हैं जिसमें कि आप लोगों का सबसे पहला तो हो चाता है ये दूर्शिरों से क्या रखते हैं इडशिया रखते हैं दूसरों से द्वेस की भावना रखते हैं और दूसरों को नीचा देखाने का गुण जो होता है वो रहता है और उतावलापन में दोस्तों गलत निर्णाय लेने की किरिया भी इनके नकारात्म गुणों में आ जाती है तो दोस्तों क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताई हो और आप लोगों ने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो भाई जल्दी से जाकर आप लोग फॉलो कर लीजे यहाँ पर आप लोगों के लिए कल सुबह में 10 बजे आप लोगों के लिए एक स्पेशल क्लास ले करके आ रहा हूँ इसमें जुड़ना मत भूले और 28 मार्च को सामको 6 वजे अनकेडमी T.E.T. चैंपियनसिप भी है जिसके साथ यूपी T.E.T. का मेराथान सेशन भी है और अगर आप लोग हमारे किसी भी प्लस सेशन में जुड़ना चाहते हैं तो शिवा मार कोड यूज करके आप 10% डिसकाउंट ले सकते हैं जिसमें आप लोगों को शिवा मार कोड पे 10% डिसकाउंट मिल जाएगा और सभी के पैसे भी बच जाएगे तो दोस्तों सेशन कैसा लगा कमेंट करके बताईए और सेशन में जुड़ने के लिए दोस्तों सभी लोगों का धन्यवाद मिलते हैं अगली क्लास में जो की कल होगी फिर से दुपहर में 2 बजे तब तक के लिए वैवै टिक के नमस्कार और थैंक यू